यह पील है कि हमने पार्किंग जगह आपको दी हैं आप पार्किंग एरिया में जाएं वहां शटल बसे का भी और अर्गनाइजर ने बंदबस किया है तो इससे बड़ा सुविदा और कहां होगी आप पार्किंग स्पेसे में अपनी गाड़ी लगाएं वहां पे आपका शट अपन होंगे और शाम को जो देवी हैं और यह यह हमने उपन कर दी हैं अलमोस्ट यह हम मरी नफरी वहां डिप्लाइब हो जाएगी तो यह उपन हो जाएंगे तक्रेंवन हम एक्स्पेक्ट कर रहे हैं कि दो तीन बज़े पप्लिक आना शुरू हो जाएगी तो उस रसाप से पबलिक आना शुरू हो जाएगी रूटीन मुवमेंट कब स्टॉप करे की रूटीन मोवमेंट कोुछिश करेंगे लिक कहीं भी किसी टाइम भी हफ्ता जो मैच चलेंगे ना स्टॉप हो और चलती रहे हां कभी कभार कभी कोई कंजेश्यन हो गी या कोई इस तरह की सिच् शुक्रिया बहुत बहुत हैं उसमें हमने कोशिश करेंगे कि सिटी को हम जितना से जितना फ्री रख सकें और जितनी ट्राफिक यहां चला सकें नॉर्मल एक जो आदमी जो ट्राफिक जो मैच देखने नहीं आरा उसको हम कम से कम इनक्रुमिनियंस देंगे और हमारा पूरा उसी पे हमारा पूरा जोर है कि जो नॉर्मल और जो आदमी जो ग्रिकेट के अलाबा अपने डूटीस पे जा रहा है वो उस पे उसे कोई problem किसी क होगी आप पार्किंग स्पेसे में अपनी गाड़ी लगाएं वहां पे आपका शटल बसे होंगी और वैसे भी जो साइंस कॉलेज है या आपका जेडिये तो वाकिंग दिस्टंस है तो मुसम बढ़ा अच्छा है और बाहर आपने देखा होगा जो मैचिस होते हैं काफी सुआ से तो यह उपन हो जाएंगे तकरेवर हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि दो तीन बजे पब्लिक आना शुरू हो जाएगी क्योंकि मैच साड़े पांच शे बजे के करीब तो उस असे साब से पब्लिक आना शुरू हो जाएगी रूटीन मुवमेंट कब स्टॉप कर रह हैं तो उसका अलग से रच भी होगा तो उस तरह से हम वह होगा अदरवाइस हम हमने कोई नॉमल ट्राफिक को रोकने का कोई कोई आजर नहीं किया है शुक्रिया बहुत बहुत हैं उसमें हमने कोशिश करेंगे कि सिटी को हम जितना से जितना फ्री रख सकें और जितनी ट्राफिक यहां चला सकें नॉर्मल एक जो आदमी जो ट्राफिक जो मैच देखने नहीं आ रहा उसको हम कम से कम इंकर्मिनियंस देंगे और हमारा पूरा उसी पे हमारा पूरा जोर है कि जो नॉर्मल और जो आदमी जो क्रिकट के इलावा अपनी जूटी से जा रहा है वो उस पे उसे कोई प्राब्लम किसी किसे नहीं है